हालो दोस्तो कैसे आप सब आज आपको बताने वाला हम ব व्भ वेवॉर।dV को होता है इसको देखते हैं वे आज देखते हैं और खुलत इसके चार राश्टेश को इसको four way wall बोलते हैं और इसको receiving wall भी बोलते हैं ओके गाईस आप लोग यह जो इस्क्रीन पर डाइगराम देख रहे हैं अभी यह normal mode cooling mode पर है ओके यह बहुत अभी cooling mode पर है अभी मैं आपको बता रहा हूं cool mode का एक cycle है कैसे हुआ करता है देख सकते हैं ए रेड लाइन जो आपको दिख रही है ए डिस्चार्ज लाइन है जब आपका कंप्रेशर वग करता है तो हाई प्रेशर हाई टंप्रेशर और वेवर्स गैस निकलती है और कंडेंसिंग में जाती है कंडेंसर में जाने के बाद बाहर का तापमान से ज़्यादा टंप्रेशर रहता है वहाँ पर जब वग करता है फैन तो वहाँ टंप्रेशर जो रहती है और बाहर निकलने लगती है इसलिए वेपर से लिक्वीड में गैस कनवर्ट होने लगती है और लास्ट में जाते जाते लिक्विट में कनवर्ड हो जाती है इसके बाद वहां से एक्स्पेंशन वल में जाती है एक तेख सकते हैं यह देख सकते हैं एक्सिंशन वोल ए इक तो आऱद काम होता है दरिवरी को हमें पेशार से लोगर में अधनल सा बसल शुरागर दdepend कर के Expansion Walk से आगे Low Preferor, Low Temperature, Liquid से आगे Evaprator में जाता है Evaprator का काम क्या होता है Evaprator बाहर के गर्मी को अभ्योब करता है और देरे देरे लिक्विट से वेफर्स में कनवर्ट होने लगता है और लो टमप्रेचर लो प्रेफर और वेफर्स गेज फिर से कंप्रेफर में आ जाता है और इसी तरह साइकल चलता रहता है ओके गाइस यह कूल मोड का सिस्टम बता है अब हीट मोड का आपको बता रहे हैं कैसे वक करता है यह जो डाइग्राम देख रहे हैं यह डिस्चार्ज लाइन डारेट इंडोर के इवापरेटर में जाता है और सेम वक करता है जैसे कूल मोड पे वक करता है और इसे हीट मोड पर वक करता है अब देख सकते हैं इसका डिस्चार्ज लाइन जो है वो इंडोर पर इवापरेटर में जाती है और इवापरेटर से निकल के एक्सपेंशन वोल होते हुए हाई प्रेफर से लो प्रेफर लो टमप्रेचर को डिकल में जाती है देख सकते हैं फोर वे वोल से यू बन के फिरो सक्षन पे चली जाती है और वही साइकल हीट मोर का चालू रहता है ओके गाइस यह जो ब्लैक कलर का आपको दिख रहे है में काम किसी का रहता है आपको बताते हैं इसका क्या काम रहता है अभी देखिए हीट मोर पे है तो दी और बी में वो चला गया है तो सी डिस्चार्ज जो है वो सी के साइड से डारेट इवापरेटर पे चली गई है जब वो cool mode पे जाता है तो जो black color का है D और B, O, C और B में आ जाता है तो discharge D side से निकल गई, condenser, outdoor condenser side से निकलता है और इसको कोने work करता है आपको भी बताते हैं हम एदे के solnet wall लगी हुए इस solnet wall उसको work कराता है आगे पीछे करता है जब हम hit mode पे डालते हैं hit mode पे डालते हैं तो आगे कर देता है और जब cool mode पे डालते हैं तो पीछे कर देता है उसमें capillary लगी हुई रहती है वो prefer के माध्यम से आगे पीछे work करता रहता है उसमें capillary लगी रहती है दोनों side आप देख सकते हैं यह देख सकते हैं capillary है कि प्रेफर के थुरू कूल मोड पे जाएगा तो आगे के साइट चला जाएगा तिन नमबर के साइट और कूल मोड पे जब होगा तो एक नमबर के साइट चला जाएगा यह देख सकते हैं डाइग्राम में पूरा वीडियो अच्छी लिगियों कि लाइक सेर सस्क्राइब ज